संसार में स्वस्थ रहने की परिवाशा अरेक्ट सिस्टम्स में दी हुई है किन्तु सबसे संपूर्ण और सबको समष्टी से लेने की जो बात है वो संत्रक्रत के अईरवेद में है कौन संपूर्ण रूप से स्वस्थ है इसके लिए एक स्लोक है अईरवेद में समधोश समागनिष्ट समधातु मलक्रियह प्रसन्नात्में यमना स्वस्थ इत्तविदियते इत्त छोटे से स्लोक में बहुत विशद रूप से स्वस्थ रहने की बात कही गई है इसमें जो माटीरियल फीजिकल अप्यरेंस है वो तो अच्छा हो नहीं चाहिए उसका साथ साथ मेंटल इंट्र इंटरीक्ट वेल सकोलाजिकल और स्यको सोमेटिक आईमेंशन से उनको भी समेट लिया गया है तो जो लेटेस्ट विचार रहा है स्वास्त रहने के बारे में जो अवधार रहे हैं जो concepts हैं उनमें यह दिया हुआ है जिए बाहरी जो आवयों है हाँ पैस है यह सब अंदर का जो साइको सो मैटिक है यह देट इस मोर इंपोर्टेंट देन दे आउटर लोक तो साइको सो मैटिक जो डाइमेंशन से स्वास्त के वह इत्यस लोग पर दिये गये हैं कहा गया है इस सम्दूश्चर दोस्त कार्थ यहां पर है कि काई भुवाचित मांचिक यह तीनों और यह सत्व रज तम इन तीनों का संजोग होना चाहिए सत्व रज तम सम्दूश्चर समागनी चाहिए अगनिया सास है जट्राग भी सफ्टी तेज है तो यह अगनियों का संतूल है दोशों का संतूल है समदूश्चर समागनी चे समधातु साथ धातु है धातु का संजोग धातु का कॉंबिनेशन तेनों क्रियें मल मोत्र और पस्टी तीनों मल के धान्याग त्याएं यह तीनों का संजोग होना चाहिए तो स्वस्थ नहीं कह सकते तो इस तरह से पूरी समस्थी में और पूरे परिवेश में स्वस्थ रने के लिए इन साथों चीजों की आवशक्ता होती है और इसी के प्रयास में अईर्वेद में अनेक उपाय दिये गए हैं जिसते व्यक्ति अपना जीवन दर्म अर्थ काम अमोग से चारों को दिश्ट में रखते हुए जीवन बिता सकता है और अपने जीवन को संपूर्ण बना सकता है स्वयम को परिवार को समाज को और अन्तिम अन्तिम विस्टेशन में विश्व को वो सही तरीगे से रख सकता है देख सकता है इत्य अलम मैं ओंकार नात्र पाथी साहित्य मभवपाध्याए एस याइस लंडन नमस्कार